पूरा उत्तर भारत शीत लहर की चपेट में हैं हिसार में नियुंतम तापमान चार डिगरी सेल्सियस के आसपास बना हुआ है लेकिन दो वैस्टन डिस्टरबेंस एक बार फिर मौसम में परिवर्थन पैदा करेंगे मौसम के इसी परिवर्थन से जुड़ी जादा जानकारी के लिए करिशी मौसम वैग्यानिक डॉक्टर मदन खीचर से बाचित की हिसासे टोटल नियूज के एसोसेट एडिटर डॉक्टर महीश कुमार ने जबर्दस्त शीत लहर का सामना लोगों को करना पड़ रहा है हमना करना पड़ रहा है नूरितम तापमान हिसार में चार डिगरी सेल्सियस तक नीचे जा चुका है हां बिलकुल अभी पिछले महिने तो पान्स ज्यादा होता है ONT 3D के बीच में तो और बीच में शीर पान ओ जारें से कम रहा है तो जातरि हमारें जनुरी के वो ऑज़नोरी कर दिन रहे है हमसे बार बार बधन ओर हुरह हो रह इनículos सबाता है तो पुर्वाई होआई चलने ही लगती है और जाते ही उत्तर पश्ची में होआई चलने ही लगती है तो इसके कान नमी वातावन ने होने कान और तापमान में गिरावट भी देखने को मिल रही है साथ में दुंद का भी परभाव देखने को मिल रहा है अभी आने वाले दिन सब्सक्राइब करें तो क्या यह हल्की बुंदाबांदी हो सकती है या अच्छी बारिश का पुर्वानुमान कृष्ट मौसम वैगानिक दे रहे हैं नहीं यह बारिशी फरवरी के पहले अपते में कुछ चांसिस बंड रहे हैं जिसमें बारिश में कहीं हाалकी होगी कहीं बुंद बांदी कुछ मद्य accountability चलनी की संभावना कि बन रही है कि इस तरीक बारिश की कुछ संभावना बन रही है अभी वो स्पश्चे विक्सोब क्योंकि काफी दिनों के बाद में हैं उस में उस टाइम उसका कितरा परवाव रहेगा यह देखने बड़ी बात रहेगी तो ऐसे में किसानों को क्या कुछ सलाब देंगे किसान भाईयों को यह है कि अभी जो तापमान तो कफी कम है चार डिग्री और दिन का तापमान कभी कम है और वातवर्ण में नमी है तो इसलिए कोई पाड़े की असंका तो भी नहीं बन रही तो पसलों पर कोई ज्यादा नकरातम परवाव तो नहीं है गयों की पसल पर इसक पहुत हैं उन्हें भी हाड़की सिंचाहिए करें और गयों में यदि आप सिकता हो तो नहीं तो परवरी के परतम सब्दा में बारिस की पूरी संभावना बन रही है नुनितम तापान के करीब जाने की क्या कोई संभावना कोई आशंका जाहर की जा सकती है अभी तो क्यूंक जाने की आशंका को खारीज क्रिशी मौसमेगानिकों की तरफ से किया गया हलाकि हाड़ कपा देने वारी सरदी का लोगों को आगे भी सामना करना ही वड़ेगा सोगी कमल के साथ डॉक्टर महेश कुमार टोटल नियूज हिसार